Hello and welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Sericulture, और Sericulture में भी पर्टिकुलर हम बात करने वाले हैं rearing ऑफ silkworm. रेशम कीट को किस प्रकार से रियरिंग की जाती है, उसको कैसे पाला जाता है, उसके बारे में समझेंगे। Technique for obtaining silk from cocoon, cocoon से किस प्रकार से silk प्राप्त किया जाएगा, वो तकनीक कौन-कौन सी है, तो उसके बारे में भी हम समझेंगे। Appliances रिक्वायर्ड, कौन-कौन से उपकरण हैं जो Sericulture में काम में आते हैं। और लास्ट में हम कवर करेंगे What is Silk, silk वास्तव में क्या होता है उसको भी हम समझेंगे। Sericulture जिसको हमने परिभाषित किया था कि silkworm को पालना Sericulture कहलाता है, जिसको एग्रो इंडस्ट्री माना गया है, यानी कृषि आधारित ये एक उद्योग होता है। तो Sericulture में हम क्या करते हैं, हम रेशम के कीड़े को पालते हैं और उससे जो Cocoon बनता है और Cocoon से हम रेशम प्राप्त करते हैं। ये आपने लाइफ साइकिल इसके बारे में समझ चुके हैं। एक मोथ, एडल्ट मोथ होता है, वो किसी होस्ट प्लांट पर अंडे देता है, उससे लार्वा निकलते हैं और लार्वा उस होस्ट प्लांट की पत्तियों को खाते हैं और Cocoon अवस्था आती है और Cocoon के चारों तरफ ये जो धागा है इससे रेशम प्राप्त किया जाता है। चलो इन टॉपिक के बारे में हम समझते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि वोल्टाइन क्या होता है। Rearing ऑफ silkworm यानी रेशम कीट को पालने में एक वर्ड यूज़ होता है वोल्टाइन, यानी एक कोई भी स्पीसीज, कोई भी जाति एक साल में कितनी बार बच्चे दे सकता है या वो अंडे दे सकता है, उसको हम वोल्टाइन की कैटेगरी में रखते हैं। तो वोल्टाइन क्या है? Production of brood per year, यानी बच्चों का, बच्चों का पैदा करना एक साल में कितनी बार होता है, तो इसको हम वोल्टाइन कहते हैं। Sericulture में ये थ्री टाइप्स का होता है, यानी जो वोल्टाइन है वो तीन प्रकार का होता है, जिसमें सबसे पहले है यूनिवोल्टाइन। यूनि नाम से समझ में आ रहा होगा, यूनि का मतलब हो गया एक, वोल्टाइन का मतलब जो साल में एक कितनी बार ब्रीड कर रहा है। तो यूनिवोल्टाइन यानी साल में एक ही बार वो उसकी क्रॉप ले सकते हैं या वो एक ही बार अपने अंडों को देते हैं। समझते हैं यूनिवोल्टाइन को। The race और species of silkworm by which only one crop is taken in one year. एक साल में सिर्फ एक ही क्रॉप ली जाए तो उसको हम यहाँ पर यूनिवोल्टाइन कह रहे हैं। और यहाँ पर बात हो रही है silkworm से संबंधित, तो यूनिवोल्टाइन जो टर्मिनोलॉजी यूज़ की गई है वो इंसेक्ट के लिए यूज़ की गई है और यहाँ पर्टिकुलर हमने इसको silkworm के लिए यूज़ किया है। तो यूनिवोल्टाइन एक साल में एक ही फसल ली जाए उसको हम यूनिवोल्टाइन कहते हैं। और जो silkworm रसिया में और यूरोप में और भारत में जो आसाम स्टेट है वहाँ पर ये यूनिवोल्टाइन यानी सा, साल में silkworm की सिर्फ एक ही हम उसकी क्रॉप ले सकते हैं।
दूसरा जो है वो है बाई वोल्टाइन। बाई का मतलब हो गया टू, यानी production two crops in a year, एक साल में दो क्रॉप प्राप्त करना, दो फसलें लेना, यानी silkworm से हम एक silkworm से उसकी दो बार उसकी क्रॉप ले सकते हैं। ये होता है चाइना, जापान, मोस्ट ऑफ जो इंडिया का जो पार्ट है जहाँ पर जो silkworm का rearing की जाती है, Sericulture किया जाता है, वहाँ पर ये होता है। और कोरिया, इनमें बाई वोल्टाइन silkworm का जो क्रॉप ली जाती है। नेक्स्ट है multi voltine, producing more than two crops in a year, एक साल में अगर दो से भी अधिक क्रॉप ली जाए, यानी silkworm से हम कोकून प्राप्त करें एक साल में तीन बार एक ही जाति से, तो वह हो गया मल्टी वोल्टाइन। और जो ट्रॉपिकल कंट्रीज़ है, जो हम इस सिंपली कहें इक्वेटर जो रीजन पे है, विषुवत रेखा के जो आ, उसमें उस विषुवत रेखा के मैप के में जो जो कंट्रीज़ पाई जा रही है वो ट्रॉपिकल कंट्रीज़ होती हैं। तो वहाँ पर अगर कहीं silkworm का rearing किया जाता है तो वहाँ पर मल्टी वोल्टाइन यानी एक साल में उसकी दो से ज़्यादा क्रॉप ली जाती है। अब हम समझते हैं silkworm की rearing कैसे की जाती है, यानी ये तो हो गई वोल्टाइन की बात। अब हम समझेंगे rearing of silkworm. Rearing of silkworm में हमें ये पता चल गया कि एक एडल्ट मोथ होता है, वो यानी एक कीट होता है, वो अंडे देता है, अंडों से लार्वा निकलता है जिसको हम यहाँ पर कैटरपिलर कहते हैं। लार्वा भोजन करता हुआ कोकून प्यूपल स्टेज में जाता है और कोकून का निर्माण करता है और कोकून से हम जो रेशम है, silk है, उसको ले लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण rearing, silkworm को rearing करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण काम है ग्रेनेज मैनेजमेंट। ग्रेनेज, ग्रेन का मतलब दाना, और यहाँ पर दाने का आशय जो एडल्ट मोथ्स हैं, जो ये पिक्चर में आपने छोटे-छोटे जो अंडे दिखाई दे रहे हैं, अंडों से मतलब है, ये ग्रेन के यानी छोटे-छोटे टुकड़ों में दिखाई दे रहे हैं, छोटे-छोटे पार्ट्स में दिखाई दे रहे हैं, इसलिए यहाँ पर इनको ग्रेन के समान या सीड के समान हम टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं। यानी ग्रेनेज मैनेजमेंट, पहला rearing ऑफ silkworm में पहला काम है ग्रेनेज मैनेजमेंट, यानी इनके अंडों का मैनेजमेंट वो किस तरह से होगा। Selection of best silkworm races, यानी जो silkworm की जो स्पीसीज है पर्टिकुलर, उसमें भी कौन सी रेस जो उसकी हम जो आप यूँ भी कह सकते हैं कि कौन से अच्छे गुणवत्ता वाली अंडे देगी, उनको आपस में मैटिंग करवाया जाए, उनसे हम बीज प्राप्त करेंगे। बीज का मतलब उनसे अंडे लेंगे। प्रोडक्शन ऑफ क्वालिटी सीड्स, यानी ये रेस का सेलेक्ट करना क्वालिटी ऑफ सीड्स को दर्शाएगा, क्योंकि अच्छी रेसेज जब आपस में मैटिंग करेगी तो अच्छी रेस क्वालिटी के एग उत्पन्न होंगे, एग अच्छे क्वालिटी के उत्पन्न होंगे, यानी बिना डिजीज़ के उत्पन्न होंगे, तो उनसे अच्छे किस्म का हमें रेशम प्राप्त होगा।
जो रियरिंग ऑफ silkworm है यानी रेशम के कीड़े को जो पालने का है मेथड है उसको हमने कुछ पार्ट्स में डिवाइड किया है। चूँकि हमें कोकून तक ही जाना है यानी कोकून से ही हमें प्राप्त करना है, तो इसमें जो स्टेजेज आती है सबसे पहले रियरिंग मेथड में एग स्टेज, यानी एग स्टेज को किस प्रकार से पाला जाए या इसको सुरक्षित रखा जाए, या तो सीड और egg put on rearing tray. एक रियरिंग ट्रे होती है, आप यूँ समझ लीजिए कि एक कोई थाली जब समान संरचना है जिस पर अंडों को, जो ये कीट है उसके अंडों को रखा जाता है विथ मलबेरी लीव्स, यानी उस पर सहतूत की पत्तियों को उसके साथ में रखा जाता है। यानी एक टोकरी जिसके ऊपर पत्ते रखकर और पत्तों के ऊपर अंडे रखे जाते हैं, या उस silk मोथ को जो अंडे दे रहा होता है उसको उसके ऊपर रख देते हैं ताकि जो पत्तियां हैं उसके ऊपर अंडे आ जाएं, क्योंकि अंडों से ही लार्वा निकलेगा और उसको जैसे ही लार्वा निकलता है वो भोजन करना शुरू कर देता है, इसलिए इनको मलबेरी लीव्स के ऊपर ही ये जो अंडे हैं उनको रखा जाता है। It covers with nylon net, और इनको नाइलॉन की जो नेट होती है उससे इनको कवर किया जाता है, ढक के रखा जाता है। यानी पहला काम को क्या हो गया, रियरिंग ऑफ silkworm में हमें एग स्टेज में जो काम करना है कि सहतूत की पत्तियों पर हमें जो अंडे हैं वो रखने हैं। दूसरा जो काम है वो है लार्वा स्टेज में क्या होगा, first larva, second, third, fourth and fifth instar larva stage should be special take care. हमें जो पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी जो इंस्टार लार्वा स्टेज है उनमें हमें विशेष ध्यान रखना है। क्यों ध्यान रखना है? क्योंकि जो ये लार्वा है उससे ही कोकून बनेगा। लार्वा अगर सुरक्षित रहेगा यानी बिना डिजीज़ का होगा तो जो कोकून बनेगा बहुत ही अच्छा बनेगा, अच्छा रेशम हमें उससे प्राप्त होगा। इसलिए हमें लार्वा की स्पेशल देखभाल करनी पड़ती है। इसमें क्या करना पड़ता है, in which changing the bed every day, जिसको, जिसके ऊपर इसको पाला जाता है तो इसका प्रत्येक दिन, हर एक दिन इसका बेड बदला जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि लार्वा खाता रहता है, हमेशा वो खाता ही रहता है, तो बहुत सारे उसके वेस्ट प्रोडक्ट वो बाहर करता रहता है, तो उसकी वजह से अलग से स्मेल हो जाएगी, उसमें कई प्रकार के फंगल इन्फेक्शन हो सकते हैं। तो इन सब बचाव के लिए हर दिन उसका बेड बदला जाता है। Provided fresh and soft leave, उसको बिल्कुल ताज़ी पत्तियां और बिल्कुल सॉफ्ट पत्तियां उपलब्ध करवाई जाए लार्वा को, ये विशेष में विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। नेक्स्ट जो है प्यूपल स्टेज में, प्यूपल स्टेज में जिसको हम सामान्यतः जो हमें कोकून मिलता है इसी अवस्था में मिलता है। फिफ्थ लार्वा स्टेज जो कि मैच्योर लार्वा स्टेज है, स्टॉप टू टेक फूड, वो क्या करता है, भोजन लेना बंद कर देता है। And ready to make to cocoon, और ये फिफ्थ जो लार्वा स्टेज है ये अब कोकून बनाने के लिए तैयार होता है।
So larva should transfer on cocoon tray. अब जैसे ही ये कोकून बनाना शुरू करेगा या हमें पता चल जाएगा कि ये फिफ्थ इंस्टार लार्वा है और ये मैच्योर लार्वा है, अब इसको हमें कोकून ट्रे में ट्रांसफ़र करना है। कोकून ट्रे कौन सी ट्रे होती है? वो ट्रे जिस पर ये अपना कोकून बनाएगा, यानी वो प्यूपल स्टेज में जाएगा, तो उनको कोकून ट्रे पर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। Formation of cocoon is completed within three days. जो कोकून का जो निर्माण होता है वो तीन दिन में कंप्लीट हो जाता है। देखो ये है एडल्ट मोथ्स, फीमेल है जिसने बहुत सारे यहाँ पर अंडे दिए हैं और यहाँ पर जो आपको ये तस्तरी नुमा ये ट्रे के समान है, इनमें इनके Cocoons दिखाए गए हैं। तो कम संख्या में अगर हमें अधिक मात्रा में कोकून को एक जगह रखना है तो इस प्रकार से अरेंजमेंट करना पड़ता है। अब रियरिंग ऑफ silkworm में कुछ बातों का भी ध्यान रखना पड़ता है। वो क्या है? To take care silkworm rearing. इसमें क्या-क्या करना ध्यान रखना पड़ता है? पहला है डिजीज़ फ्री एग्स। हमें ऐसे अंडे लेने पड़ते हैं जो बिना बीमारी युक्त हो, डिजीज़ फ्री हो, जिनको एग्स को हम सीड भी कह देते हैं। And larva should be taken for rearing. और लार्वा और जो अंडे हैं इनमें जो भी इनको लेना है वो बिना डिजीज़ वाले होंगे, ये हमें ध्यान रखना है। Fresh leaves of host plant should be taken. जो होस्ट प्लांट है, जिस प्लांट की भी वो जो लार्वा है वो पत्तियां जिसको भी वो खाता है, जैसे हमने मलबेरी silkworm की बात करें तो वो मलबेरी की पत्तियों को खाता है, सहतूत की पत्तियों को खाता है, तो वहाँ पर जो फ्रेश लीव उसको दी जानी चाहिए, जो लार्वा है उसको फ्रेश लीव अवेलेबल करानी है। Cocoon tray racks should be covered with nylon और कॉटन नेट। कोकून जो ट्रे है, क्योंकि ये फिफ्थ लार्वा स्टेज पर आने के बाद में उसको कोकून ट्रे पर ट्रांसफ़र किया जाता है, तो कोकून का निर्माण कोकून ट्रे पर होता है। तो लार्वा कहीं गिर नहीं जाए, इधर उधर नहीं हो जाए या कोकून आपस में ज़्यादा पास पास में नहीं बने, इसलिए इनको नायलॉन या कॉटन की नेट से इनको ढक दिया जाता है। यानी आप इस प्रकार भी समझ सकते हैं, जैसे ये एक ट्रे है तो अगर ये चक्री है तो इसमें इस तरह सांचे बनाए जाते हैं और इनके बीच बीच में लार्वा को छोड़ा जाता है। जैसे ये लार्वा आ गया, इसको छोड़ा जाता है, फिर ये इसके अंदर ऐसे कोकून बना लेते हैं। In the cocoon tray number of larva should be not more because this affect the development of cocoon. अब यहाँ पर हमें एक बात और ध्यान रखनी है, जिस कोकून ट्रे पर, कोकून ट्रे का मतलब आप समझ गए होंगे, जिस पर कोकून का निर्माण करना होता है उस वाली ट्रे पर जो लार्वा होंगे उनकी संख्या अधिक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा संख्या होगी तो ये कोकून के डेवलपमेंट को प्रभावित करते हैं। किस प्रकार से प्रभावित करते हैं? जैसे कि ये अगर दो कोकून आपस में पास-पास में बनते हैं तो इनसे धागा निकालने में दिक्कत आती है। तो इसके बचाव के लिए हमें एक ट्रे में लिमिटेड ही जो लार्वा है वो रखने पड़ते हैं।
इसके अलावा silkworm rearing में कुछ एनवायरमेंटल कंडीशन का भी हमें ध्यान में रखना पड़ता है, यानी जो पर्यावरणीय परिस्थितियां हैं उनको भी मेंटेन करना पड़ता है। सबसे पहले है इसमें ह्यूमिडिटी की बात करें तो ह्यूमिडिटी लगभग जिस रूम में उनको पाला जाता है उसकी ह्यूमिडिटी 60 टू 90 परसेंट होनी चाहिए, यानी 60 से जो 90 परसेंट जो आर्द्रता है वो होनी चाहिए। लेकिन इसमें भी जो लार्वा स्टेज जो पहला या दूसरा जो लार्वा स्टेज होती है, या हम यूँ सिंपली कहें कि जो अर्ली लार्वल स्टेज होती है उसमें हाई ह्यूमिडिटी की आवश्यकता पड़ती है, यानी वो लगभग 80 टू 90 परसेंट ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। लेकिन जैसे ही वो फोर्थ और fifth larva instar larva stage में कन्वर्ट हो जाता है उसको ह्यूमिडिटी की थोड़ी कम आवश्यकता पड़ती है। यानी ह्यूमिडिटी क्या होती है, पानी जो अपना हवा है उसमें कितना पानी है, वेपर कितना है। सिंपली आप ऐसे भी कह सकते हैं कि हवा में कितना वेपर है उसको हम ह्यूमिडिटी से ध्यान रखते हैं। इसके अलावा टेम्परेचर, जिस पे भी ये पाला जाता है, जिन कमरों में ये पाला जाता है उनमें टेम्परेचर जो है, जो आइडियल टेम्परेचर है 23 टू 27 डिग्री सेल्सियस ये तापमान होना चाहिए। Ventilation should be proper in the rearing room. जो जिस रूम में हम इनको पाल रहे हैं उसका टेम्परेचर तो कांस्टेंट होना चाहिए, वेंटिलेशन भी उसमें प्रॉपर होना चाहिए। वेंटिलेशन का मतलब क्या हुआ, उसमें हवादार वो कमरा होना चाहिए, उसमें प्रॉपर हवा आर पार हो सके। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक कमरे में इसको ये जो अलग अलग रैक्स बनाए गए हैं, यहाँ पर ये रैक्स बनाए गए हैं, इनको नायलॉन की सीट से कवर किया गया है। तो इस प्रकार से silkworm को पाला जाता है, यानी हमें एग स्टेज का ध्यान रखना पड़ता है, एग में हमें अच्छे एग लेने पड़ते हैं। लार्वा का स्पेशल ध्यान रखा जा, जाता है, उसको जो फूड दिया जाता है वो फ्रेश लीफ दी जाती है, ताज़ी पत्तियाँ और बिना बीमारी वाली पत्तियाँ दी जाती है। इसके अलावा जो कोकून है उसका भी जो स्टेज आएगी उसमें भी स्पेशल टेक केयर करना पड़ता है, और कुछ ये एनवायरमेंटल कंडीशन है ये भी आप ध्यान में रखेंगे। अब हम दूसरे टॉपिक के बारे में बात करते हैं इसी में, technique for obtaining silk from cocoon. Cocoon से कैसे silk प्राप्त किया जाए इसको भी हम समझते हैं। Seven to ten days old cocoon should be taken for obtain silk. अगर हमें silk प्राप्त करना है तो लगभग सात से दस, तीन दिन में तो कोकून बनता है, तो सात से दस दिन जो पुराना कोकून है उसको हमें लेना चाहिए, क्योंकि उसमें जितना भी धागे का निर्माण होना होता है वो हो जाता है, साथ ही जो प्यूपा है वो भी थोड़ा सा इनएक्टिव हो जाता है। लेकिन जैसे ही आप इस दस दिन के बाद में अगर या बारह से तेरह दिन हो गए या उससे ज़्यादा दिन हो गए तो उसमें से जो प्यूपा है वो बाहर निकल के आ जाएगा, वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो लगभग सात से दस दिन के भीतर भीतर हमें ये जो कोकून है उससे हमें रेशम लेना होता है।
कोकून से रेशम प्राप्त करना यानी silk प्राप्त करने की इसमें तीन स्टेप्स होती है। सबसे पहले है स्टिफलिंग। स्टिफलिंग में क्या होता है वो भी हम समझेंगे। रीलिंग और स्पिनिंग, ये तीन प्रक्रिया है। इन तीनों प्रक्रियाओं से हमें कोकून से silk प्राप्त किया जाता है। सबसे पहले स्टिफलिंग है। स्टिफलिंग में क्या होता है? To obtain silk from cocoon first step is killing of pupa. पहली जो अवस्था होती है वो जो कोकून है, जैसे कि यहाँ आप पिक्चर में देख रहे हैं, ये कोकून है, येलो कलर के कोकून है इसमें। तो ये कोकून जो है उनको हमें गर्म पानी में डालना पड़ता है, क्योंकि जो कोकून है वो इस तरह का कोकून तो है, लेकिन इसके अंदर एक जीव है, एक कीड़े का प्यूपा है। तो इस प्यूपा निकले उससे पहले ही हम इसको मार देते हैं, इसको, इस कोकून को हम गर्म पानी में डाल देते हैं। यानी पहली जो स्टेप है killing of pupa by hot water, इसको हम गर्म पानी में, कोकून को गर्म पानी में डालकर भी कर सकते हैं, और हाई टेम्परेचर यूजिंग ओवन, और ओवन में हाई टेम्परेचर भी रखकर इसको मार सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ मेथड्स हैं। Other methods of killing of pupa is by steam, भाप से भी, वेपर से भी हम इसको मार सकते हैं, और फ्यूमिगेशन, धूमन की प्रक्रिया होती है, धुआं के द्वारा भी इसको किल किया जा सकता है। तो जनरली जो इस्तेमाल किया जाता है वो इनको गर्म पानी में डालकर मार दिया जाता है। ये हो गई स्टिफलिंग की प्रक्रिया, जिसमें ये बहुत सारे कोकून हैं, इनको गर्म पानी में डाल रखा है। अब इस कोकून से हमें ये जो धागे हैं, थ्रेड हैं, वो अलग करने पड़ते हैं। देखते हैं, पहली प्रक्रिया हो चुकी है, दूसरी प्रक्रिया को हम समझते हैं जो कि है रीलिंग। रीलिंग में क्या होता है, bond in between the silk is loose due to hot water. हमने गर्म पानी में जैसे ही डाला, इनके बीच में यानी जो रेशम है उनके बीच में जो भी बॉन्ड था वो लूज हो जाता है। रीलिंग में क्या करते हैं, process of opening of silk from cocoon, यानी कोकून से silk को ओपन किया जाता है, यानी जो कोकून है उसमें जो धागा है उसको अलग कर दिया जाता है, उसको ओपनिंग की जो प्रक्रिया है, उसको रिलैक्स करने की जो प्रक्रिया है वो रीलिंग कहलाती है। One cocoon contains one thousand to five one thousand five hundred metre long thread. एक कोकून में लगभग एक हज़ार से पंद्रह सौ मीटर लंबा धागा होता है। Average twenty five cocoons made four hundred fifty gram silk. लगभग पच्चीस हज़ार कोकून लेने के बाद में हमें लगभग साढ़े चार सौ ग्राम हमें silk प्राप्त होता है। आधा किलो से भी, आधा किलो के आसपास हमें silk प्राप्त होता है।
This is called raw silk. इसको हम रो silk कहते हैं, यानी ये कच्चा silk कहलाता है, कच्चा रेशम कहलाता है, क्योंकि अभी इसमें इतनी मजबूती नहीं आती है। ये नेचुरल जो प्राप्त किया हुआ है वो है। ये प्रक्रिया है रीलिंग की, जिसमें हमने क्या किया, जो कोकून है उससे silk को अलग करना, यानी उससे उस कोकून को खोलने की जो क्रिया है वो रीलिंग कहलाती है। थर्ड जो प्रक्रिया है वो है स्पिनिंग। स्पिनिंग में क्या होता है, in spinning process raw silk is boiled, जो कच्चा जो रेशम है उसको गर्म किया जाता है, then wash with acidic chemicals, और उसके बाद में उसको अम्लीय जो केमिकल्स होते हैं उनसे धोया जाता है, वॉश किया जाता है। This silk is called fibre silk. अब ये जो silk कहलाता है वो फाइबर silk कहलाएगा। क्यों? This process given strength to silk. अब इसमें जो स्ट्रेंथ थी, मजबूती थी, वो बढ़ जाती है। क्यों बढ़ती है? क्योंकि इसको हमने गर्म पानी में डाला और इसको एसिड से हमने इनको धोया है, तो ये कहलाता है फाइबर silk और ये मजबूत silk होता है। ये थर्ड प्रक्रिया हो गई स्पिनिंग प्रक्रिया। अब यहाँ पर हमें एक टर्मिनोलॉजी और सीखनी है, स्पून silk क्या होता है। कई बार पूछ लेते हैं स्पून silk क्या होता है। This silk is obtain from damage cocoon और वेस्ट ऑफ फाइबर silk. अगर कोई डैमेज हो गया है कोकून या जो फाइबर जो हम बना रहे हैं उसमें कुछ वेस्ट बच गया है, उससे जो silk बनाते हैं उसको हम स्पून silk कहते हैं। ये ध्यान रखेंगे, यानी जो बेकार का जो silk है उससे हम अगर उसको बुनकर हमें silk प्राप्त करते हैं तो उसको स्पून silk कहते हैं। जैसे आजकल तो मशीनों से ये प्रक्रिया की जा रही है, पहले तो ये इनको ट्रेडिशनल तरीके से किया जाता था। जैसे यहाँ पर बहुत सारे कोकून हैं, इन कोकूनों को ऊपर जो ये घुमावदार जो लगे हुए हैं इन पर एक एक धागा लेकर दूसरी तरफ जो मशीन है उस पर लपेट लिया जाता है। इस तरह से ये यहाँ पर बहुत सारे कोकून पड़े हुए हैं, ये कुछ ट्रेडिशनल तरीके से भी इनको अलग कर दिया जाता है। ये रेशे हैं बहुत सारे जिनको एक साथ जो परफेक्ट लोग होते हैं, यानी जिनको बहुत सारा समय हो गया इन पे काम करते हुए, एक साथ आठ से दस से धागे कंटिन्यू एक आठ से दस कोकून से निकालते रहते हैं। अब इस पूरी प्रक्रिया को एक बार समरी के रूप में देख लेते हैं। ये silkworm है, silkworm ने कोकून बनाया, कोकून को हमने क्या किया, गर्म पानी में डाला। गर्म पानी से हमें क्या करना है, इनको गर्म पानी के डालने के बाद में इनसे एक एक थ्रेड निकालना है, अलग करना है और उसको बाद में इसकी स्ट्रेंथिंग करनी है, इसको मजबूती प्रदान करनी है। ये पूरी वूल प्रक्रिया है।
अब बात करते हैं appliances required for sericulture. Sericulture में हमें क्या-क्या उपकरण चाहिए होते हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो सिंपली जब आप इस प्रक्रिया को समझ, समझ लेते हैं कि silkworm rearing में कैसे करते हैं, तो आप इसके लगभग लगभग जो इसके काम में आने वाली जो चीज़ें हैं वो भी आप ध्यान में रख सकते हैं या आपको ध्यान में हो जाएगा। सबसे पहले जो इसमें इम्पोर्टेंट काम है वो हम देखते हैं improved race of Bombyx mori, क्योंकि यहाँ पर हम बॉम्बेक्स मोराई को जो मलबेरी silkworm है उसको यहाँ संदर्भ के रूप में ले रहे हैं। तो बॉम्बेक्स मोराई की हमें एक इम्प्रूव्ड रेस चाहिए होती है। Good nutritive leaves of mulberry leaves, इसके अलावा जो शहतूत का जो प्लांट होता है उसकी अच्छी पत्तियाँ इसके लिए बिल्कुल ये दोनों जो बात है वो ध्यान रखनी है। एक तो अच्छी क्वालिटी का हमें बॉम्बेक्स मोराई का रेस चाहिए, यानी हमें उसके अंडे अच्छी क्वालिटी के हमें अंडे चाहिए होते हैं। इसके अलावा जो मलबेरी जो प्लांट है उसकी पत्तियाँ बिल्कुल गुणवत्ता युक्त होनी चाहिए। ये दोनों जो है वो sole need for sericulture, sericulture के लिए ये परम आवश्यक बातें हैं। यानी अगर इनमें कहीं गड़बड़ हो गई तो हमारे पास जो कोकून बनेगा वो भी अच्छा नहीं बनेगा। तो इसमें हम समझ लेते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। फॉलोइंग एप्लीकेशंस आर रिक्वायर्ड, जिसमें सबसे पहले है सूटेबल प्लेस। सूटेबल प्लेस एक उचित स्थान होना चाहिए, जिसको सामान्य रूप से, क्योंकि हम इसको मकबाना कहते हैं, ये जनरली कच्चे घर जैसा होता है, जैसे कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, ये मकबाना कहलाता है। The place where silkworm are reared, यानी ऐसा स्थान जहां silkworm को पाला जाता है उसको हम मकबाना कहते हैं या उचित स्थान कह देते हैं। दीज रूम्स आर लार्ज, ये जो कमरे होते हैं वो बड़े होते हैं, एल वेल वेंटिलेटेड और बिल्कुल हवादार होते हैं। यहाँ आपको ये जो लग रहा है कि ये तो पूरी तरह से पैक है, एक्चुअली ये जाली लगी हुई है, चारों तरफ से इसको कवर किया गया है ताकि इसमें कई प्रकार के जो इंसेक्ट है वो नहीं आ पाए। Mostly these are made up of hut और वॉल ऑफ सोइल। जनरली ये झोंपड़ी के समान होते हैं या इनकी दीवारें मिट्टी से बनाई जाती हैं सामान्यतः, या क्योंकि जो मिट्टी के या झोपड़ी टाइप के जो घर होते हैं वो नॉर्मली थोड़े, अ, जो पत्थर से बने हुए होते हैं उनसे थोड़े ठंडे होते हैं, इसलिए इस प्रकार के, अ, प्लेस या इनके घर में ऐसे कमरों में इनको, अ, उगाया जाता है या हम यूँ कहें इनको पाला जाता है। साथ ही साथ हमें जो ये स्थान होता है उसके आसपास ही मलबेरी जो प्लांट है उसको भी ग्रो कराना होता है। तो पहला जो इसमें आवश्यकता पड़ती है इसके लिए एक प्रॉपर प्लेस। दूसरा होता है रियरिंग ट्रे। रियरिंग का मतलब क्या हो गया? पालन। पालन ट्रे चाहिए इसमें। Mulberry leaves are put on these tray. जो मलबेरी शहतूत की जो पत्तियां हैं इनको are put on these tray. जो ये ट्रे है, रियरिंग ट्रे है, उनके ऊपर मलबेरी लीव्स को रखा जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं ये ट्रे है, इसके ऊपर ये जो ग्रीन कलर की जो दिखाई दे रही है ये शहतूत की पत्तियाँ हैं। इन पत्तियों के बाद में and adult moths are lay egg on mulberry leaves. In mulberry leaves के ऊपर ही जो एडल्ट मोथ है वो अपने अंडे देते हैं। Rearing tray are generally made up of bamboo. Generally जो रियरिंग ट्रे होती है वो बांस की बनी हुई होती है, यानी वो बांस की जो ये फ्रेम है उसका पूरा ये जो आर्किटेक्चर्स है वो बांस से ही बना होता है। क्यों? क्योंकि इसका लाइट वेट होता है एंड टेम्परेचर रेजिस्टेंस, और ये टेम्परेचर से प्रतिरोधी होते हैं। यानी रियरिंग वो ट्रे हैं जिन पर पत्तियां रखकर उन पर अंडे रखे जाते हैं और इनके लार्वा इन्हीं के ऊपर विकसित होते हैं, डेवलप होते हैं। नेक्स्ट जो इसमें हमें आवश्यकता पड़ती है कोकून, स्पिनिंग और चंद्रा की ट्रेस। चंद्रा की ट्रे ये गोलाकार चंद्र के आकार के होने के कारण इसको चंद्रा की ट्रे कहते हैं। इनको हम कोकून ट्रे भी कहते हैं या इनको स्पिनिंग ट्रे भी कह देते हैं। Cocoon tray are use for keeping the mature caterpillar larva. जो मैच्योर कैटरपिलर लार्वा है उसको कोकून ट्रे पर ही पाला जाता है, यानी उसको कोकून ट्रे पर रखा जाता है, क्योंकि ये अवस्था होती है रेडी फॉर प्यूपेशन, क्योंकि उसको प्यूपा अवस्था में जाना है। आप ऑल ओवर बात समझ समझ रहे होंगे कि जो मैच्योर कैटरपिलर है, यानी पूर्ण विकसित जो कैटरपिलर लार्वा है, उसको हम कोकून ट्रे पर डालेंगे, क्योंकि उसको कोकून ट्रे पर रख रहकर कोकून बनाना होता है, इसलिए उसको कोकून ट्रे पर रखा जाता है। नेक्स्ट जो इसमें काम में आने वाली उपकरण है फीडिंग ट्रे और बास्केट, यानी जो कि यूज़ फॉर प्रोवाइड फूड। इनको जो लार्वा है उनको अगर हमें शहतूत की पत्तियां खिलानी होती है तो इन बास्केट का प्रयोग किया जाता है। इनको फीडिंग ट्रे कहते हैं क्योंकि इनसे फीड कराया जाता है। नेक्स्ट है रियरिंग सेल्फ और रैक्स। रियरिंग सेल्फ क्योंकि जहाँ पर इनको पाला जा रहा है उनकी रैक्स बनाई जाती है, इस तरह की रैक्स बनाई जाती है, जैसे एक दो तीन, तो इस तरह से बनाए जाने से इनसे क्या फ़ायदा होता है। Racks are help arrangement of more rearing tray in less space. कम स्थान पे अगर हमें ज़्यादा पालना है silk मोथ को, सेरिक silkworm को, तो इसके लिए हमें रैक्स बनाने पड़ते हैं। तो देखो कम स्थान में यहाँ पर इन्होंने छः रैक्स का ये बनाया है, जहाँ पर छः जो ये ट्रे हैं वो रखे हुए हैं।
नेक्स्ट इसमें काम आते हैं डालाज। Dalas for fetching of mulberry leaves. Mulberry leaves को तोड़ने के लिए डालाज काम में लिया जाता है। Chopping knife for cutting mulberry leaves into small piece, यानी ये सहतूत की जो पत्तियां हैं इनको और छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने के लिए चॉपिंग नाइफ काम में लिया जाता है, चाकू काम में लिया जाता है। Baskets for collection and distribution of mulberry leaves. Basket ये जो सहतूत की जो पत्तियां होती हैं उनको कलेक्ट करने में and distribution of mulberry leaves, और इन मलबेरी लीव्स को बांटने में, जहाँ पर silkworm को पाला जा रहा है तो वहाँ पर इनको खिलाने में भी ये मदद करती है। यानी वहाँ पर जैसे खेत में मलबेरी का प्लांट तो अलग जगह होगा, तो उस प्लांट से कलेक्ट कर कर जहाँ पर रियरिंग रूम है, मकबाना है, वहाँ तक ये लिया जा ले जाया जाता है बास्केट्स के द्वारा। हाइग्रोमीटर, क्योंकि हमें वहाँ की आर्द्रता sixty to eight ninety percent maintain करनी पड़ती है, तो वहाँ पर हाइग्रोमीटर उपकरण की भी आवश्यकता पड़ती है। Use for measurement of humidity, ये ह्यूमिडिटी के मेजर में काम में आता है। थर्मामीटर, ये रूम के टेम्परेचर, क्योंकि टेम्परेचर वहाँ पर मेंटेन होना चाहिए, use for measurement of room temperatures. Oven to regulate the different stage of life cycle at a different temperature, अलग अलग टेम्परेचर पर इसकी जो जीवन की जो अवस्थाएं हैं उनको करने के लिए ओवन रखा जाता है। जैसे एग, एग से प्यूपा, एग से जब लार्वा निकलता है तो एग को ओवन में रखकर भी या उसको अलग-अलग स्टेज पर हमें अगर कहीं तापमान कम है तो उससे भी इसको ओवन इस प्रक्रिया से काम में लिया जाता है। ये ओवन है। नेक्स्ट जो इसमें उपकरण काम में लिया जाता है उसमें फ्रिज है, for storage of egg. Egg को स्टोरेज करने के लिए, एग को हम यहाँ पर सीड भी कह रहे हैं, फॉर नेक्स्ट जनरेशन स्टोरेज करने के लिए भी फ्रिज का यूज़ किया जाता है। स्प्रेयर, स्प्रेयर ये है to spray water on leaves, पत्तियों पर पानी छिड़कने में भी स्प्रेयर का यूज़ किया जाता है, क्योंकि अगर पानी पत्तियों पर नहीं छिड़केंगे तो उनकी नमी चली जाएगी, जिससे उनकी गुणवत्ता में भी या उनकी जो टेस्ट है उसमें भी फ़र्क आ जाएगा। पैराफिन वैक्स सीट, पॉलीथीन और फोम पैड, यानी पैराफिन ये तो सीट वो हो गई जिस पर ये इनका बेड तैयार किया जाता है, पॉलीथीन या फोम पैड्स बनाए जाते हैं। Use for prevent loss of moisture, moisture loss नहीं हो उसके लिए इनके बेड पैराफिन वैक्स से बनाए जाते हैं, उनकी सीट भी आती है और पॉलीथीन या फोम पैड्स काम में लिए जाते हैं। नेट, नेट काम में लिए जाते हैं, नाइलॉन के हो सकते हैं या ये कॉटन के हो सकते हैं। For protection of silkworm from oozy fly, इसको ऊजी जो फ्लाई है, एक इंसेक्ट है, एक डिप्टेरा ऑर्डर का एक कीड़ा है, इंसेक्ट है, उससे बचाने के लिए इनके ये नेट काम में लिया जाता है, एक जाली काम में ली जाती है। स्टिक और बर्ड फीदर, बर्ड फीदर यानी पक्षी का जो फीदर होता है, पंख होता है वो, या एक स्टिक, स्टिक का मतलब वो लकड़ी की किसी की भी हो सकती है। उस लकड़ी से हम जो लार्वा होते हैं उनको दूर दूर करने में, एक स्थान से दूसरे स्थान पर रखने में भी इनका काम में लिया जाता है। चॉपिंग बोर्ड, चॉपिंग बोर्ड वो स्थान है यानी वो लकड़ी का टुकड़ा है जिस पर जो मलबेरी जो लीव्स है वो काटी जाती है। तो ये कुछ उपकरण हैं जो Sericulture में काम में लिए जाते हैं। अब हम इस टॉपिक का अंतिम पार्ट पर बढ़ते हैं जो कि है silk क्या होता है। What is the silk? Silk is a natural protein fibre. ये एक प्रोटीन फाइबर है, ध्यान में रखेंगे। जैसे जूट है वो एक एक्चुअली सेलुलोज है, एक कार्बोहाइड्रेट्स है, जबकि silk एक प्रोटीन से बना हुआ प्रोडक्ट है। Silk is produced by insect in form of cocoons. Silk insect के द्वारा बनाया जाता है और इंसेक्ट के द्वारा जो कोकून बनाया जाता है उससे silk प्राप्त किया जाता है। The spinneret of silkworm is in the pharynx and silk is produce by modification salivary gland. जो silk ग्लैंड है वो actually salivary modified salivary glands होती है और इसका जो, इसकी जो नली है वो फेरिंग्स में ओपन होती है जो कि स्पिनरेट के द्वारा ओपन होती है। यहाँ आप देख सकते हैं ये एक silkworm है, ये silk ग्लैंड इसको दिखाया गया है और इसकी जो ये ओपनिंग है ये माउथ पार्ट में जाकर ओपन हो रही है। The protein fibre of silk is compose mainly of fibroin and sericin. ये जो प्रोटीन फाइबर है ये दो प्रोडक्ट से यानी दो पार्ट से मिलकर बना हुआ होता है, फाइब्रोइन एंड सेरिसिन, दो प्रोडक्ट हो गए, इन्हीं को हम समझते हैं। यानी silk हैज़ टू कंपोनेंट्स, इसमें दो मुख्य कंपोनेंट होते हैं, एक होता है फाइब्रोइन और दूसरा जो कंपोनेंट होता है वो होता है सेरिसिन। फाइब्रोइन जो है वो 70% भाग बनाता है silk का, ये tough elastic and insoluble part होता है and make the core of filament in form of brins. और ये जो ब्रिंस होता है यानी जो धागा है उसका मेन जो कोर होता है, केंद्र होता है, इसी के द्वारा बनता है। दूसरा जो पार्ट है सेरिसिन, जो कि लगभग 25% silk का पार्ट होता है, ये जिलेटिनस नेचर का होता है and soluble in hot water. जैसे ही गर्म पानी में कोकून को डालते हैं तो ये सेरिसिन है, ये उसमें डिज़ोल्व हो जाता है। जिलेटिनस नेचर का होता है तो ये उसमें डिज़ोल्व हो जाता है, सोल्यूबल हो जाता है। ये यहाँ पर दो डिफरेंट कलर के हमें silk दिखाए गए हैं। ये कोकून है, सॉरी ये लार्वा है जिसके द्वारा ये silk ग्लैंड है, जिसके द्वारा ये silk का प्रोडक्शन किया जाता है। तो हमने इस वीडियो में जाना कि कैसे silkworm को पाला जाता है, silkworm को पालने के लिए क्या-क्या हमें उपकरणों की आवश्यकता पड़ती है, silk क्या होता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे जो Sericulture इंडस्ट्रीज में कौन-कौन सी डिजीज़ होती है और कौन-कौन से पेस्ट होते हैं, उनके बारे में समझेंगे। Thank you.